हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल में और अब हम शुरू करने वाले हैं आज रात वाली पढ़ाई जो कि थोड़ी थोड़ी नीन के साथ में हमें करनी है इस समय लगबख सभी लोगों को नीन आने लगती है लेकिन फिर भी हम एक्जा है तो जा कि देख सकते हैं प्लेरिस पर आपको मिल जाएंगे और अगर आपसे वो कोईशन सॉल्व ना हो रहे हों तो आप सबसे पहले अपना बेसिक अच्छा कीजिए बेसिक अच्छा करने के लिए सबसे अच्छा उपाय है कि आपका जो बेरेक्ट है उससे आपका बेस क्लियर नहीं होगा सेक्छन 3 की अगर बात करें तो जो कि परिभाशित खंड से संबंदित है तो आपको उसके लिए टेक्स्ट बुक एक बार जरूर रेफर करना चाहिए मैं तो कहूंगी कि कम से कम 4-5 बार पढ़ लेना चाहिए आपको कम से कम सेक्छन 3 में जितने भी डे तो मैंने सबसे पहले टीपी एट के ही वीडियो डालने शुरू किये थे तो आप जा करके प्लेइलिस पर देख सकते हैं आपको हर एक जो बेसिक कॉंसेप्ट है उसके मिल जाएंगे वीडियो से सबसे पहला कोश्चन है सामने में कि किसी लिखत के संबन्द में अनुप्रमानित का मतलब क्या होता है और इसमें सदैव नियुनतम कितने लोगों को अनुप्रमानन के लिए रखा जाता है तो यहां पर अटेस्टेशन की बात कर रहा है कि अटेस्ट करने के टाइम पे अन हस्ताक्षर करते वे लिखते वे साइन करते वे सुखिति देते वे देखा होना चाहिए तो उनी लोगों के बात हो रही है तो यहां पर दो लोगों की अवश्यक्ता होती है देख लीजे आप और काफी जगर ये कुश्चन पूछा गया है अब दिखाई दे रहा है चलते ह आपने बेरेट को पढ़ा है या टेक्स्ट बूक को अच्छे से देख लिया है तो वहां पर आपको यही डेफिनेशन मिलेगी कि दोनों सत्यापन करता साक्षी ने यानि जो दोनों पक्षकार की तरफ से जो साक्षी होंगे उन्होंने दस्तावेज निश्पादक को हस्ता हैं जो कि हमारा क्वालिफाइ नहीं हो पाता मेरा अपना खूद का experience है कि हम M.C.Q नहीं लगाते हम M.C.Q कम करते हैं कम पढ़ते हैं हम B.A.L.C जादा पढ़ते हैं तो अगर हम एक्जाम के लिए सिर्फ तयारी करें लेकिन उसे परफॉण करना हमें ना आए तो फिर फाइ संपत्ति अंतरण अधिनियम की निम्लिखित में से कौन सी धारा सूछना को परिभाशीत करती है तो यह आपको इंटेपृटिशन क्लॉज में ही मिलेगी तो यह धारा तीन में है किसी भी व्यक्ति को किसी तत्थी की सूचना है ऐसा कहा जाता है कब जबकि उसे उस तत्थे का वास्तव में ग्यान हो तभी पता चलेगा कि उसे उसकी सूचना है या नहीं अनसर में भी यही है कुर्शन नंबर 26 संपत्ति अंतर अन्दिनियम के समंद में विचार नहीं करता तो यह सम्वेभार में सूचना पर विचार नहीं करता वास्तविक निहित और आरोपित विचार करता है मैं आपको बार बार बोलती आ रहे हूं और मैंने तीनों वीडियो म आपके यह जो है बेसिक सॉल्फ हो पाएंगे नहीं तो यह आपको दिक्कत करेंगे एक्जाम में चलिए नेक्स कुशन की तरफ स्टेटमेंट नंबर ए यानि अ कहता है कि संपत्ती एक व्यापक शब्द होता है और इसमें कॉपीराइट भी शामिल है यह बात बिल्कुल सही है कॉपीराइट जो है वो एक मौवेबल प्रॉपर्टी है दूसरा के संपत्ती अंतरन अधिनियम में पेटेंट सहीद सभी प् संपत्ति में रखा गया है सिर्फ हम उन्हीं के बारे में यहां पर स्टड़ी करते हैं हर तरह की संपत्ति को यहां शामिल नहीं किया गया है संपत्ति अंतर अधिनियम के अध्याए और धाराएं जो है जिनका सम्द समविदा से को समविदा अधिनियम का भाग के रूप में और निम्लिखित में से किसे उसके पूरख के रूप में लिया जाएगा तो ये है पंजी करन अधिनियम ये जो transfer of property act के section 4 से इस question को बनाया गया है इसमें पूछा जा रहा है कि ये तो पता चल गया कि transfer of property act के chapter और section जो है इनका सारा relation contract से है यानि कि जब भी हम property के transfer की बात करते हैं तो बिना contract के यानि बिना agreement के हम उसे transfer करी ही नहीं सकते यहाँ पर जब ये संविदा से ही पैदा होती है हर कुछ लेना देना तो फिर ऐसा कौन सा act है जिसके बिना आपका जो है transfer जो है complete नहीं होगा तो वो है पंजी करन अधिनियम कि जब भी आप किसी भी property को यानि जैसे immobile property के लिए आपने देखा होगा बहुत सारे यहाँ पर provisions आपको मिलेंगे जैसे section 54 है जो sale के chapter से उसमें भी बोला गया है कि 100 रुपे से जादा मूली की जो संबत्तियां होंगी उन्हें आप जो है registration कराएंगे और उसका return में होना चाहिए और attestation जरूर होना चाहिए तो यहाँ पर वो ही बोला जा रहा है कि जब तक आप किसी भी document का registration नहीं कराएंगे या अपने contract को register नहीं कराएंगे तब तक वो incomplete ही माना जाएगा तो जो भी chapters है जो भी section है वो contract act का part है और registration act के बिना जो है ये act complete हो ही नहीं सकता तो यह आप section 4 को अच्छे से देख लीजेगा इसके बाद next question है कि इन में से किसका संपत्ति अंतर धिनियम से कोई संबन नहीं तो वायू जर्प्रकाश इन में से किसी का भी संबन टीपी act से नहीं है ये भी आपको textbook में ही मिलेगा अब जो किसी भी exam में ये वाला जो part होता है जहां पर आपको sections match करने के लिए दिया होता है ये बहुत important होता है इससे आपको ये पदा चलता है कि आपको sections को जरूर देखना तो कुछ sections ऐसे होते हैं जो कि बहुत जादा important नहीं होते इसलिए उनका या तो सिर्फ heading पूछा जाता है या question match करने के लिए आता है section के साथ में तो इसको आप उस तरीके से ही देखिए तो यहां पर बोल रहा है कि कौन सा जो जोड़ा है वो सुमेलित नहीं है तो इस थावर संबत्ती की जो परिभाशा है वो धारा 2 में नहीं बलकि धारा 3 में ली गई है लेकिन भार यानि प्रभार की 100 में ही है पाशिक रेता का करमदन यानि आपने rule of marshaling देखा हो section 56 में है और बंदकी trend जो है 134 में ये बाकि कि सारे sections सही है तो ये देखने से आपको ये पता चलेगा कि ये जो सारे section है 156 और 134 ये सब इसी तरीके से पूछे जाते है और वो आपको पता होना चाहिए कि interpretation जो है 2 में नहीं 3 में है कि बहुत सारे acts में 2 में भी होता है तो confuse आपको नहीं होना है तो आज वाले वीडियो में हम इतने ही देखेंगे questions आप इसको देख लिजेगा सुन लिजेगा और खुद से भी बनाईएगा और पढ़ते रहेए पढ़ाई एक दिन माँ छोड़िए और मन लगा के पढ़िए अपना ख्याल लखिए खुद भी खुश रही दूसरों को भी रहने दीजे अभी सोम जाएगा अभी पढ़ते रहेगा गुद नाइट मेरे तरफ से sweet dreams और बाई बाई